मित्रना गौवर्मेंट्चे रूल्स और रेगुलेशन्स परमाने जावलेस एकादया बिल्डिंग चाहिट आट मजलेन पेक्षा जासता जाते कि वहाँ 24 मिटर पेक्षा जासता जाते तर अशावलेस त्या बिल्डिंग मदे एक ओपन स्पेस प्रवाइड केले आसते आन्ती फायर प्रूप सुद्धा आसते तर कूब जन्नास प्रशन पड़तो कि ही ओपन स्पेस कश्या सेटी प्रवाइड केले आसते नहाला मनतात तरिकाए तर अच्छे वीडियो मदे आपन या संदर पत जानूंगे नरावत मित्रनों तर ही वीडियो खूपस महत्वाचेन इन्फोर्मेटिव असनरे तर ही वीडियो तुम्ही लास प्रवाइड नक्की बगा मित्रनों कल्पना करा कि एकादे हाई राइस बिल्डिंग मदे तुम्ही जेवल पास 12-13 फ्लोर हो रहता है और अचनक कि इमर्जेंसिया आली और काई कार्नास तो ती आग लागली तर अचनक कि इमर्जेंसिया वेडेस तुम्हाला शक्क्य ओंडर नाए कि तुम्हें 12 फ्लोर परनता है कवचित कदी कदी आसा होता कि मदे कुटला तरी फ्लोरल आग लागते मा अचनक कि इमर्जेंसिया ची सिचुएशन निर्मान होते आणि तुम्हाला ती तुम्हाला शक्याद एकजिट घेता यतना ही मा अचनक कि गवश्या वेडेस गवर्मेंट ने आशी प्रोवेजन के लिया है कि जा बिल्डिंग चाहीट 24 मजलान पेक्षा जासता है अचा बिल्डिंग मदे एक ओपन स्पेस प्रोवेड केली आसते तो डिमार्टरेट ओपन स्पेस आसते आनि अचा इमर्जेंसिया वेडेस लोक त्या ओपन स्पेस वर यह उन 21 गोडा हो शकता ही ओपन जा का प्रोवेड कारनाया माँचा हे सुद्देश आसता जावाज त्या बिल्डिंग मादे एमर्जंसी एते त्यावाज खूप खाई लोक त्या प्रटिकुलर एरया मादे एक थरे हो शकता आन तितुन अस गवर्मेंट चा फायर सेवा असतिल अनि जा इमर्जंसी सेवा असिल त्या लोकान एक एक वरोन भाहर काड़ू शकता त्या परिट्युगलर ओपन स्पेस ला आपन रिफ्यूज एरया आसा मनतो रिफ्यूज एरया आशा प्रकार त्यार केलला स्तो तो पूर्ण ता ओपन असतो तो पूर्ण प्रकार चे लोका एक परिट्युगलर लिमिट परंद जमली की फायर सिस्टिम्स के वाज़ा इमर्जंसी सेवा असता त्याना सोपगा जाता कि लोकान एक एक करन भाहर काड़ते ही जर आपन महाराष्टा चे उनिफाइड डेवलेप्मेंट कंट्रोल रूल्स पाइले तर त्यात्मा जरनी आशा मेंशन केलला है कि जर एक अधे बिल्डिंग चाहिए 24 मेटर पेक्षा जास्ता जाता सेल तर अशा बिल्डिंग मदे जो काई आपन रिफ्यूस एरया अनुसरा टोटल येल या दोगान पे कि whichever is higher जी काई higher आजल ती तुमाला रिफ्यूस एरया मनूं तिते प्रोवाइड करावी लागेल रिफ्यूस एरया जो काई प्रोवाइड केला जाईल तो नहीं मी पेरिफेरी लासा हुआ कुटे बिल्डिंग चाम मदे रिफ्यूस एरया प्रोवाइड करू शकत नाही कि हुआ तो कैंटिलिवर प्रोजेक्शन मदे प्रोवाइड केला आसा हुआ तस एस और रिफ्यूजर यह हां कुटले लेका फाज नहीं पूर्ना था एर साथी ओपना आशा हा अन तया मदे सुरक्ष साथी रेलिंग शीश्टीम केली अचावी जर एकादे बिल्डिंग चाहिटी 24 मेटर पास हुन 41 मेटर परनता हैल मझेस 8 मेटर पास हुन 13 मेटर परनता हैल तर बिल्डर ला 24 मेटर नंतर मझेस लगेस 8 मेटर ना 9 मेटर रिफ्यूजर यागी हावा लागेल असे उनिफाइड DC रूल्स मदे सांगित लेला है तर एकादे बिल्डिंग चाहिटी 45 मेटर पक्सरा केशता हैल झासे 3 मेटर पक्सरा नेस 11 मेटर बंपएड़ रिफ्यूजर रिफ्यूजर उस跳े प्रॉआड़ा लागेल अन्य प्रत्यक 15 मेटर मझेस पास मेटर मझेस लग चाह ग्याभागेल मित्रवन आधी बिल्डर काया कराया से कि या परिटिकल रिफ्यूज एरिया पर्सनल यूज सैटी वापराय से कि वो कौन तरी सेल करून टाकाय जे मत्या मोला हाज़ो काय तैसा उद्देश असा तो पूर्ण नहीं वाई सा मत्या अंडर तैन नहीं आसा सांगेत ले कि बिल्डर ला हा रिफ्यूज एरिया कौन ला ही विकता है नर नाई तो पूर्ण ताह त्या उद्देश सेटिस वापर ला गेला पाई जे अनि या वितरिकता बिल्डर ने जो काय रिफ्यूज एरिया प्रोवेड केला है तो आस पर गवर्मेंट नॉम साहे का अनि आस पर एप्रूज ड्रॉइंग साहे का यह सुद्धा चेक कराई चे जवाब दरी सिविक बोडी चे असेल आनि हे चेक के ले शोए कुटला यह ब इमर्जंसी मदे प्रत्यक मानसाले जिता यून 11 अन्तितुन इमर्जंसी मदे तना बाहर काड़ता यह तरह काई प्रोविजंस गवर्मेंट ने सांगेतली लाहे ते प्रत्यक बिल्डर ला फॉलो करावे लागततत तर मितरा नो ही ओती रिफ्यूज एरिया बदल मायती या अब इतल्या बदल धन्यवाद मुझा पूर्चा वीडियो मत देख